हेलो गाइस, आप देख रहे हैं AtoZ Home designing। यहाँ पे मैं आपके लिए बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन house plan के वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। आज मैं एक प्लान लेके आया हूँ जिसका साइज है तीस बाई सौ। ये पूरा आपका किराए के पर्पज़ से मकान तैयार किया गया है, जिसमें आपको बेसमेंट में पार्किंग एरिया, शॉप प्लान, उसके ऊपर भी शॉप प्लान, टोटल इसमें आपको चौंतीस दुकानें मिलेंगी। फ्रंट साइड में, बैक साइड में आपको टू बी एच के के छः सेपरेट फ्लैट मिलेंगे। rental पर्पज़ से पूरा आपको सेपरेट प्लान मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से कंप्लीट प्लान दिया है। अब मैं आपको इसकी थ्री में पूरी डिटेल में जानकारी दूंगा, तो बढ़ते हैं अपनी थ्री प्लानिंग की ओर। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से कंप्लीट प्लान मिलता है आपको थ्री में पूरा, देख सकते हैं। कंप्लीट अटिया कुछ इस तरीके दी गई हैं। बाकी के यहाँ पे आपको ओपन टेरेस मिल जाती है, वेंटिलेशन कुछ इस तरीके जाल दिए गए हैं। इसमें आपको टोटल rental पर्पज से चौंतीस दुकानें मिलेंगी। बैक साइड में आपको छः फ्लैट मिलेंगे सेपरेट, वो भी बालकनी के साथ में, फुल्ली वेंटिलेशन साथ में। टू बी एच के के आपके सेपरेट फ्लैट दिए गए हैं। तो बात करते हैं सबसे पहले बेसमेंट की। अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। यहाँ पे आपको इस तरीके से न्यू न्यू वीडियो मिलते रहेंगे। ये बेसमेंट रोड लेवल से पाँच फीट ऊपर दिया, चार फीट नीचे दिया, कुछ इस तरीके से बेसमेंट बना हुआ है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ इस तरीके से रैंप दी गई है बाइक पार्किंग, कार पार्किंग के लिए। यहाँ पे आपको सीढ़ियाँ उपलब्ध कराएंगे दुकान के पर्पज़ से, देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके से। यहाँ पे आपको सात फीट का स्पेस मिलता है सीढ़ियाँ और रैंप बनाने के लिए, देख सकते हैं आप। ये आपके प्लॉट से लिया गया है सात फीट का स्पेस। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रंट में आपको कुछ इस तरीके से दो दुकानें दिख जाती है, लेफ्ट और राइट साइड में देख सकते हैं। दोनों दुकानों का साइज मैंने सेम रखा है। दुकान का मैंने साइज दिया है दस बाई बारह, दस बाई बारह की आपकी दोनों दुकानें उपलब्ध कराई गई हैं, देख सकते हैं। दस बाई बारह फ्रंट इसका दस फीट रखा है, गहराई इसकी बारह फीट दी गई। दस बाई बारह की आपकी दोनों दुकानें दी गई हैं। उसके जस्ट पीछे यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके दो दुकानें मिल जाती हैं। इन दोनों दुकानों का साइज मैंने सेम रखा है। दुकान का मैंने साइज रखा दस बाई दस, ये भी आपकी दस बाई दस की दुकानें दी गई हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से नौ फीट की गैलरी मिल जाती है, देख सकते हैं। बाइक पार्किंग, कार पार्किंग आसानी से कर सकते हैं। नौ फीट की आपकी गैलरी दी है। उसके बाद एंट्री गेट मिलता है, गेट से आप एंट्री लेंगे। एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको बेसमेंट पूरा हॉल मिल जाता है पार्किंग के पर्पज से, देख सकते हैं आप। पूरा आपका बेसमेंट हॉल दिया है पार्किंग के पर्पज से। इस पूरे हॉल का मैंने साइज रखा है उनतीस बाई सत्तर, ये उनतीस बाई सत्तर का आपका हॉल दिया गया है, देख सकते हैं आप, उनतीस बाई सत्तर का। बेसमेंट में यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके जीना मिल जाता है ऊपर आने जाने के लिए। जीना आपका तीन फीट का दिया है, कंप्लीट जीना आपका कुछ इस तरीके से बना हुआ है। बेसमेंट डायरेक्ट आप ऊपर आ जा सकते हैं। अब बात करते हैं ऊपर के प्लानिंग की। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके सीढ़ियाँ उपलब्ध आई हैं, साढ़े तीन फीट की आपकी सीढ़ियाँ दी गई हैं, देख सकते हैं दोनों साइड से। उसके बाद यहाँ पे आपको तीन फीट का स्पेस मिल जाता है कुछ इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं बीचों बीच यहाँ पे आपको नौ फीट की गैलरी मिल जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके जाल दी है, वेंटिलेशन कोई आपको प्रॉब्लम ना हो, ऑल टाइम उजाला बना रहेगा आपकी गैलरी में। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं इस साइड आपको दो दुकानें मिल जाती हैं। पहली दुकान का मैंने साइज रखा है दस बाई बारह, दस बाई बारह की दुकान दी है। और इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके की दुकान मिलती है। इस दुकान का मैंने साइज रखा है दस बाई दस।
उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ इस तरीके जीना मिल जाता है। जीना आपका तीन फीट का दिया है, ऊपर आने जाने कुछ इस तरीके जीना दिया गया है, देख सकते हैं आप। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ इस तरीके दुकान मिल जाती है। इस दुकान का मैंने साइज़ रखा है दस बाई दस, ये भी आपकी दस बाई दस की दुकान दी है। उसके बाद इस साइड आप देख सकते हैं, इस साइड आपको कुछ इस तरीके दो दुकानें मिल जाती हैं, देख सकते हैं। इन दोनों दुकानों का साइज़ मैंने सेम रखा है, दुकान का मैंने साइज़ दिया है आठ बाई दस, ये आठ बाई दस की आपकी दोनों दुकानें दी हैं। फ्रंट इसका आठ फीट रखा, गहराई इसकी दस फीट दी गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस साइड आपको पांच दुकानें मिल जाती हैं। अब बात करते हैं इस साइड के प्लान की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से पांच दुकानें मिल जाती हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपकी पहली दुकान थी वो आपकी दस बाई बारह की दी गई है, बाकी की चार दुकानें आपकी दस बाई दस की दी गई। कुछ इस तरीके से इस साइड की दुकानों का साइज रखा है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ इस तरीके से एंट्री गेट मिलता है। अगर आप इस गेट से एंट्री लेते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से वॉशिंग एरिया मिल जाता है टॉयलेट के पर्पज से, देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके से यहाँ पे चार टॉयलेट दी गई हैं आपको, देख सकते हैं। इस पूरे स्पेस का मैंने साइज रखा है नौ बाई दस, ये नौ बाई दस का आपका पूरा स्पेस दिया जिसमें आपको चार टॉयलेट उपलब्ध कराई गई हैं, देख सकते हैं। वेंटिलेशन को जिस तरीके छोटे से रोशनदान दिए है, वेंटिलेशन कोई आपको प्रॉब्लम ना हो। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ इस तरीके शटर मिल जाता है, यहाँ पे आप गेट भी लगा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ इस तरीके जीना मिल जाता है जो कि आपका बेसमेंट से ऊपर आया है, देख सकते हैं। डायरेक्ट आप यहाँ से बेसमेंट में एंट्री ले सकते हैं, पार्किंग में जा सकते हैं। ये भी जीना आपका तीन फीट का दिया, कंप्लीट जीना आपका कुछ इस तरीके से बना हुआ है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ इस तरीके दो एंट्री गेट मिल जाते हैं, देख सकते हैं। यहाँ पे कुछ इस तरीके जाल दिया है, ऑल टाइम उजाला बना रहेगा, ऊपर भी जाल रखा है। गेट से आप एंट्री लेंगे, एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले तीन फीट की गैलरी मिलती है। गैलरी से आप अंदर आएंगे, अंदर आने के बाद यहाँ पे आपको नॉर्मल सा स्पेस मिल जाता है। इस स्पेस का मैंने साइज रखा है छः बाई नौ, ये छः बाई नौ का आपका स्पेस दिया है, देख सकते हैं छः बाई नौ। हॉल में यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से किचन मिल जाती है। किचन के वेंटिलेशन इस साइड से विंडो दी, किचन का फुल्ली वेंटिलेशन होता रहेगा। इस किचन का मैंने साइज रखा है पाँच बाई नौ, ये पाँच बाई नौ की आपकी किचन दी गई है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ इस तरीके से एंट्री गेट मिलता है। गेट से आप एंट्री लेंगे, एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको रूम मिल जाता है। रूम से डायरेक्ट बालकनी आने जाने कुछ इस तरीके से एंट्री गेट दिया, देख सकते हैं। यहाँ पे आपका तीन फीट का स्पेस छोड़ा गया है जिसमें आपकी डेढ़ फीट की बालकनी दी गई है। डेढ़ फीट स्पेस आपका वेंटिलेशन पर्पज से छोड़ा गया है। इस रूम का मैंने साइज रखा है दस बाई ग्यारह, दस बाई ग्यारह का आपका रूम दिया गया है, देख सकते हैं दस बाई ग्यारह का। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ इस तरीके से एंट्री गेट मिलता है। गेट से आप एंट्री लेंगे, एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको लेटरिन बाथरूम का माइंड मिल जाती है। वेंटिलेशन को जिस तरीके छोटा सा रोशनदान दिया, वेंटिलेशन कोई आपको प्रॉब्लम ना हो। पीछे यहाँ पे आपको जिस तरीके दो फीट का ओटीएस दिया हुआ है, देख सकते हैं। इस लेट बाथ का मैंने साइज रखा है तीन बाई आठ, ये तीन बाई आठ की आपकी लेटरिन बाथरूम कंबाइंड दी गई, देख सकते हैं तीन बाई आठ। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ इस तरीके से एंट्री गेट मिलता है। गेट से आप एंट्री लेंगे, एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको रूम मिल जाता है। वेंटिलेशन दो फीट की इस साइड विंडो दी है और बालकनी आने जाने कुछ इस तरीके से एंट्री गेट दिया हुआ है। इस रूम का मैंने साइज रखा दस बाई ग्यारह, ये भी आपका दस बाई ग्यारह का रूम बना हुआ है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर आप इस गेट से एंट्री लेते हैं तो यहाँ पे आपको टू बी का पूरा सेपरेट फ्लैट मिल जाता है। अगर आप इस गेट से एंट्री लेंगे तब भी आपको टू बी का पूरा सेम प्रोसेस मिल जाता है, देख सकते हैं आप। इस साइड भी आपको बालकनी उपलब्ध कराई गई है, देख सकते हैं आप, वेंटिलेशन कोई आपको प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पर फ्लोर पे आपको टोटल दस दुकानें मिल जाती हैं और उसके पीछे आपको टू फ्लैट मिल जाते हैं, टू बी के सेपरेट वो भी देख सकते हैं। दोनों जीने भी आपके सेपरेट दिए हैं, आप कहीं से भी ऊपर आ जा सकते हैं। अब बात करते हैं ऊपर की प्लानिंग की, तो जीने से आप ऊपर आएंगे, ऊपर आने के बाद कुछ इस तरीके दिख जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जीने से आपको जिस तरीके से ऊपर आएंगे, उसके बाद तुरंत ऊपर जाने को जिस तरीके जीना मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं शॉप एरिया कुछ इस तरीके सेम प्रोसेस मिल जाता है, दस दुकानें आपको टोटल मिल जाती है, जैसा कि आपको नीचे देखने को मिला था। यहाँ पे आप फ्रंट साइड से कुछ इस तरीके से बालकनी मिल जाती है, देख सकते हैं। बैक साइड में यहाँ पे आप देख सकते हैं टू बी एच के के टू सेपरेट फ्लैट मिल जाते हैं बालकनी के साथ में, कुछ इस तरीके से बालकनी दी गई है। टोटल स्पेस आपका तीन फीट छोड़ा गया है, जिसमें आपकी डेढ़ फीट की बालकनी दी है और डेढ़ फीट आपका वेंटिलेशन पर्पज से छोड़ा गया है। पर फ्लोर पे आपको फ्रंट में दस दुकान, पीछे आपको टू बी एच के के टू सेपरेट फ्लैट मिल जाते हैं। देख सकते हैं आप कंप्लीट आपका प्लान कुछ इस तरीके से बना हुआ है। टोटल इस प्लान में आपको चौंतीस दुकानें मिलती हैं, बैक साइड में छः फ्लैट मिल जाते हैं टू बी एच के के। बेसमेंट में आपको कार पार्किंग मिल जाती है, काफ़ी बड़ी आपकी पार्किंग दी है उनतीस बाई सत्तर की, देख सकते हैं आप पूरा कंप्लीट प्लान अपना। प्लॉट एरिया तीस बाई सौ का था। उम्मीद करता हूँ आज का प्लान बहुत ही पसंद आया। पसंद आए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। तो मिलते हैं इस वीडियो के साथ, आज के लिए उतना ही। वीडियो देखने धन्यवाद।